नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। भाग्यशाली महिलाओं के शरीर में कुछ लक्षण पाए जाते हैं और इन लक्षणों वाली लड़कियाँ जीवन साथी के लिए बहुत लकी होती हैं। अक्सर आपने देखा होगा कई लोगों का विवाह के बाद भाग्य चमक जाता है, सफलता मिलनी शुरू हो जाती है, अच्छी नौकरी लग जाती है, आर्थिक स्थिति बढ़िया होती है, बिजनेस खूब चलने लगता है, जीवन साथी किस्मत का धनी हो जाता है। तो चलिए वो गुण बताते हैं। देखिए, भविष्य पुराण के अनुसार अगर किसी महिला के गर्दन चार उंगली जितनी लंबी हो, तीन रेखाएँ हो गर्दन में, ये स्त्री किस्मत की धनी होती हैं, मेहनती होती हैं, हर जगह इन्हें सम्मान मिलता है, धन धान्य की कमी नहीं होती। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिस स्त्री के दांत सुंदर, चमकीले, सफ़ेद, आगे की तरफ निकले हुए होते हैं, ऐसी स्त्रियाँ बहुत सौभाग्यशाली होती हैं। ऐसी स्त्रियाँ जीवन साथी के लिए लकी होती हैं, जो जीवन में इन्हें सुख सुविधाओं की कमी नहीं होती, सुख सौभाग्य वृद्धि करने वाली होती हैं। अगर किसी महिला के पैर के तलवे पर ट्रायंगल यानी कि त्रिकोण का निशान हो तो ऐसी महिला बहुत भाग्यशाली होती हैं। पति और ससुराल के लिए तो भाग्यशाली लकी होती ही हैं, हर परिस्थिति में पति का साथ निभाती हैं और माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है। जिन महिलाओं का स्त्री का चेहरा अपने पिता से मिलता हो, ऐसी स्त्रियाँ भी भाग्यशाली होती है, सौभाग्य इनका होता है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार किसी महिला के नाभि के पास कोई तिल या चिन्ह हो तो ऐसी महिलाएँ किस्मत की धनी होती हैं, जीवन में सुख सम, जो संपदा है उसकी कमी नहीं होती, धन संचय करने में माहिर होती हैं, मेहनती होती हैं और विवाह के बाद पति के भाग्य को चमका देती हैं। जिस स्त्री के पैर चिकने, तलवे और एक समान उंगलियाँ दिखाई दे, वो बहुत ही भाग्यशाली होती हैं। ऐसी महिला विवाह के बाद भाग्य का दरवाज़ा खुद ब खुद इनका खुल जाता है और माना जाता है जिन महिलाओं के पैरों के तलवे पर पसीने नहीं आता, बहुत भाग्यशाली होती हैं। ऐसी स्त्री किसी रानी के समान सुख प्राप्त करती हैं। शास्त्रों के अनुसार कोमल कान वाली स्त्रियाँ श्रेष्ठ होती है, पति के भाग्य को बढ़ा देती हैं। जिन महिलाओं के बाल चिकने, घुंघराले, चमकदार होते हैं, पति के भाग्य को बढ़ाने वाली होती है। जिन महिलाओं की हथेलियों के पास मणिबंध सुंदर भरे होते हैं, वो भी बहुत भाग्यशाली मानी जाती हैं। जिन महिलाओं की हथेलियां कमल की तरह लाल कोमल होती हैं, वो स्त्रियां भी बहुत शुभ मानी जाती है। माना जाता है जिस लड़कियों के नाक के अग्रभाग पर तिल होता है, ऐसी लड़कियां के जीवन में कभी धन की कमी नहीं होती। नाभि के नीचे तिल होना भी अच्छा होता है और जिन स्त्रियों की जीभ लाल और कोमल होती है, घर के लिए सुख सौभाग्य बढ़ाने वाली होती है। माथा चौड़ा जिन स्त्रियों का होता है, शास्त्र में उसे सौभाग्यवती माना गया है। शादी करके जिस भी घर में जाती है, धन की कमी नहीं होती।
जिन स्त्रियों की लड़कियों की उंगली लंबी होती है, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार ऐसी लड़कियाँ तेज बुद्धि और हर कार्य में निपुण होती हैं। घर की महिलाओं को लक्ष्मी कहा जाता है, क्योंकि वो घर ही नहीं संभालती, बल्कि उस घर में रहने वाले हर व्यक्ति को संभालती हैं, हर किसी की ज़रूरत का ध्यान रखती हैं, हर किसी को हमेशा पॉजिटिव एनर्जी देती हैं। चेहरे पर मुस्कुराहट लिए लास्ट में बची एक रोटी से भी संतुष्ट रहने वाली महिलाओं के बारे में बहुत सारे हमारे धर्मशास्त्र भी बहुत सारे बखान किए हैं, लेकिन आज हम आपको उनके अंदर छुपे हुए वो गुण जिसके कारण किसी किसी के घर में आपने देखा होगा पूरा घर स्वर्ग है, लेकिन बहुत सारे लोगों के घर में ये भी होता है कि झगड़े लड़ाई जैसी चीज़ें होती रहती है, वाद विवाद होता है, किसी को किसी से नहीं बनती। तो वो महिलाएँ का गुण वो कौन सा है जो आपके घर को स्वर्ग बना सकता है? तो पहला गुण होता है धैर्य। वैसे तो आचार्य चाणक्य भी कहते हैं कि जिस स्त्री में धैर्य का गुण होता है वो किसी भी परिस्थिति में अपने घर परिवार के लोगों का साथ नहीं छोड़ती, और धैर्य का गुण होने पर इंसान कभी भी परेशानी में फंसता ही नहीं, अगर फंस भी जाए तो आसानी से निकल जाता है, क्योंकि अगर धैर्य है तो दुख भी कट जाते हैं। दूसरा है धर्म। धर्म के मार्ग पर चलने वाली जो महिलाएँ होती हैं ना, हर जगह सम्मान पाती है, क्योंकि वो धर्म के विरुद्ध कभी जाएँगी नहीं, और धर्म के विरुद्ध जाने का मतलब है पाप, पाप कर्म। पाप कर्म बहुत सारे होते हैं, ऐसा नहीं है किसी पापी बुरे कर्म करना ही है, बल्कि गलत धर्म यानी कि गलत रास्ते पे चलना, गलत शब्द बोलना, लोगों अपनों के लिए गलत चीज़ों का इस्तेमाल करना, ये भी पाप के कर्म में आता है। तो जो महिलाएँ धर्म के रास्ते पर चलकर अपनों के लिए कुछ अच्छा करती हैं, उनके कारण घर परिवार ज़्यादा तरक्की करता है। शांत रहने वाली जो महिलाएँ होती हैं, जो स्त्रियाँ होती हैं, एकदम शांत रहती हैं, विनम्र स्वभाव की होती हैं, वो हर किसी को प्रभावित करती है। उनका शांत स्वभाव के कारण अगर कोई क्रोध में भी है, टेंशन में भी है, तो वो प्रसन्न हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर अच्छी बातें महसूस होती है, अच्छी बातें सुनने को मिलती है, कड़वी बात भी वो बहुत विनम्रता से सह लेती हैं। मृदुभाषी यानी अच्छा बोलने वाली, जिससे हर किसी का सम्मान मिलता है। जो महिला मृदुभाषी होती हैं वो अपने घर को खुश खुशियों का माहौल देती हैं और खुश रखती हैं, लड़ाई झगड़े में नहीं पड़ती, बल्कि प्यार से बातों को संभाल लेती हैं। तो ऐसी महिलाओं को भाग्यशाली कहा गया है। ऐसी महिलाएँ घर परिवार के लोगों के जीवन को बेहतर बना देती हैं और ये गुण दया, विनम्रता, धर्म का पालन करने वाली, संचय करने वाली, यानी पैसे को जोड़ जोड़ कर संभाल कर रखने वाली, बेवजह खर्च नहीं करने वाली महिलाएँ सच में पूरे घर परिवार को व्यवस्थित भी रखती हैं और घर को स्वर्ग बना देती हैं। आपके अंदर वो कौन सा गुण है जरूर बताइएगा। फिलहाल विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।